Battle Through the Heavens Godtheflameempror Volume 4 Chapter 2002, Scene Gu Yuan, the Peerless Emperor. Gujarat. चाचा गु युआन, जब जियाओ यान ने यह सुना, तो वह अचानक घुटने टेकने में मदद नहीं कर सका। दुख की एक अजेय भावना ने उसके दिल को भर दिया। उसके सामने पतली काली छाया को देखते हुए, उसकी उत्सुक आत्मा शक्ति स्वाभाविक रूप से, उसने देखा कि उसे यहाँ लंबे समय तक यातना दी गई थी। अगर वह इसके बारे में नहीं सोच रहा था, तो मुझे डर है। जियो यान का मानना है कि वह सीधा खड़ा है, स्वर्ग और पृथ्वी के लिए घुटने नहीं टेक रहा है, भूत और देवताओं के लिए नहीं, केवल अपने बच्चे और दत्तक माँ के लिए, दशकों की खोज और विलंब का उल्लेख नहीं करने के लिए, जियो यान को पहली बार गु युआन देखने दें। अपराध बोध उभरता है, बेटा, बेबी, ऐसा मत करो। गु युआन ने जल्दबाजी में जियाओ यान की मदद करने की कोशिश की, और फिर धीरे धीरे कहा, वह जानता था कि ये जियाओ यान की गलती नहीं थी, और प्राचीन कबीले में आने के बाद, वह भी अस्पष्ट रूप से समझ गया कि जियाओ यान के कंधों पर बहुत सारी चीजें थीं, और उसे समय की जरूरत थी, जो एक कारण था कि जुना लापरवाही से पवित्र भूमि में प्रवेश करेगा। जुना न केवल जियाओ यान का मुख्य घर है, लेकिन यह भी एक पुण्य और गरिमापूर्ण परी। वह जो चाहती है वह अपनी चिंताओं को साझा करने के लिए जियाओ यान के साथ सक्षम होना है, न कि केवल एक फूलदान, जो वास्तव में कुछ भी फैंसी नहीं है। पिताजी, मुझे देर हो चुकी है, मैंने आपको पीड़ित किया है, मुझे आपके लिए खेद है। जियो यान ने जोर देकर कहा कि वह इसे सहन नहीं कर सकता है, और अपराध बोध से कहा, मैं इसके लिए आपको दोषी नहीं ठहरा सकता। जब पांच सम्राटों ने आकाश को तोड़ दिया, तो हमें इतनी सारी चीजों की उम्मीद नहीं थी। आकाश को तोड़ने के बाद, हमारे शरीर में रक्त के मार्गदर्शन के साथ, हमने दुर्घटना से डॉन महाद्वीप में प्रवेश किया, और पूर्वजों द्वारा लिया गया, और क्योंकि जुने एक अलग आग ले जा रहा था, अजीब आग पूर्वजों की विरासत लग रही थी। उनके पास घनिष्ठ संबंध है, ई। इसलिए उन्हें प्राचीन कबीले के अद्वितीय स्वर्गीय सम्राट द्वारा भर्ती किया गया था और श्रमसाध्य देखभाल के साथ खेती की गई थी। जैसा कि गु युआन ने बात की, उनकी आवाज़ एक ठंडी हवा से भर गई, जिसने जियाओ यान की अभिव्यक्ति को काफी स्थानांतरित कर दिया। अब जुना कहाँ है? थोड़ी देर बाद, गु युआन के मजबूत समर्थन के साथ, जियो यान उठा और कांपते हुए अपना मुंह खोला, उसका दिमाग प्रकाश और सुंदर आकृति की पतली आकृति से भर गया। यह जियो यान की आखिरी निर्भरता है। यदि जुना ने पूर्वजों के बीच कोई गलती की, तो जियाओ यान को यहाँ पवित्र लोर और राक्षसों की शक्ति को पूरी तरह से प्रज्वलित करने में कोई आपत्ति नहीं होगी। दो भयानक शक्तियां यहाँ की बुरी चीजों में से आधी को धूल में बदलने के लिए पर्याप्त हैं। चिंता मत करो, जुना लंबे समय से प्राचीन पवित्र स्थान पर रहा है जब प्राचीन कबीला अराजकता में था।
गु युआन ने जियाओ यान की आँखों में चिंता देखी और सांत्वना दी, लेकिन फिर भी, गु युआन युआन की अभिव्यक्ति भी बहुत अच्छी नहीं थी, और वह किसी चीज़ के बारे में चिंतित लग रहा था। प्राचीन पवित्र स्थान, जियाओ यान शब्दों को सुनकर भौचक्का रह गया। इस तरह की जगह को निषिद्ध भूमि का दरवाज़ा खोलने और उसमें प्रवेश करने के लिए तीन चाबियों की आवश्यकता होती है। अब उसके पास समय नहीं है, इसलिए वह केवल जुना के शिक्षक को लक्षित कर सकता है। पीयरलेस गॉड पर, इस बार, यू युआन पूछने में मदद नहीं कर सका जब उसने जियाओ यान को अकेले देखा। वह इस विदेशी जाति के अत्याचार को बहुत अच्छी तरह से जानता था जिसने अपने प्राचीन कबीले को नियंत्रित किया था। यह अत्याचार निश्चित रूप से कुछ ऐसा नहीं था जो जियाओ यान अकेले के खिलाफ संघर्ष कर सकता था। मैं तुम्हें और जुना को घर ले जाऊँगा। जियो यान धीरे से मुस्कुराया। लेकिन यहाँ, यू युआन ने भी शब्दों को सुनकर धीरे धीरे सिर हिलाया। अपनी विशेष स्थिति के कारण, और क्षेत्र के बाहर से बुरी जाति ने खू द के साथ जुना को नियंत्रित करने की कोशिश की, वह कैद और सील किए जाने के वर्षों के दौरान खुद के प्रति दयालु था। यह बिना किसी हिचकिचाहट के कहा जा सकता है कि प्राचीन जेल की पहली मंजिल पर गु युआन और पीयरलेस स्वर्गीय सम्राट को छोड़कर, अन्य सभी आंकड़े आत्मा शरीर हैं, लेकिन ये दोनों वास्तविक शरीर हैं। दुष्ट पावरहाउस ने उन्हें शर्मिंदा नहीं किया, लेकिन उन्हें यहाँ दबाने के लिए भारी मुहरें लगाईं। पिताजी, चिंता मत करो। मैं पहले आपको बचाऊँगा, और फिर अद्वितीय स्वर्गीय सम्राट वरिष्ठ को खोजने के लिए जाऊँगा, लेकिन मुझे बाद में निषिद्ध क्षेत्र में प्रवेश करना पड़ सकता है। जियो यान ने सिर हिलाया। ठीक है, लेकिन सावधान रहें, यहाँ मुहर है, दरार, इससे पहले कि गु युआन की आवाज़ गिर पाती, उसके चारों ओर अंधेरे बुराई की परतें धीरे धीरे भाप की तरह गायब हो गईं और यहाँ गायब हो गईं। तुम बदबूदार लड़का, यू युआन ने राहत में सिर हिलाया। चलो यहाँ चलते हैं, अद्वितीय स्वर्गीय सम्राट विपरीत तरफ़ है। दोनों ने ध्यान से सेल छोड़ दिया और तुरंत दूसरी तरफ़ चले गए। पीएफएफटी, जियो यान ने अंदर देखा, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था, और इस सेल की संरचना काफ़ी हद तक उसी तरह थी जहाँ गु युआन रहते थे, लेकिन यहाँ की आभा ने जियाओ यान को एक अत्यंत गंभीर दबाव दिया। जियो यान ने चारों ओर देखा, और कोई आंकड़े या दुष्ट औरा दिखाई नहीं दे रहे थे, और दोनों तुरंत पीयरलेस स्वर्गीय सम्राट की कोठरी में डूब गए थे। इस लड़के का सेल पहले से ही नीचे सेनलुओ के बहुत करीब है, इसलिए यह विशेष रूप से उदास दिखता है।
वरिष्ठ, सांस लेने के बाद, दोनों ने अभी सेल में कदम रखा था। गु युआन ने जियाओ यान को रोकने के लिए आयोजित किया, और फिर गु युआन उसके सामने खाली लकड़ी की मेज पर चिल्लाया। गु गु युआन, थोड़ी देर बाद, एक आश्चर्यजनक आवाज़ उभरी, और लकड़ी की मेज पर धीरे धीरे एक अंधेरी छाया झिलमिलाहट हुई, लेकिन इस आदमी पर बिजली में उतार चढ़ाव बेहद अत्याचारी थे, और उसके चारों ओर एक लहर भी थी। बेहद भयानक सील आभा ने वास्तव में जियाओ यान की सांस लेने में मुश्किल बना दी। वरिष्ठ, हम आपको बचाने के लिए यहाँ हैं। यू युआन ने चेहरे पर मुस्कान के साथ उत्साह से कहा। आप मुसीबत से कैसे बाहर निकले? पियरलेस स्वर्गीय सम्राट पूछने में मदद नहीं कर सका, यह जानकर कि सब कुछ जियाओ यान के क्रेडिट के कारण था। वरिष्ठ, मुझे आपको मुसीबत से बाहर निकलने में मदद करने दें, लेकिन मुझे आशा है कि आप मुझे पवित्र भूमि में प्रवेश करने की कुंजी देंगे। क्योंकि मैं जुना का पति हूँ। जियो यान ने शांति से कहा, लेकिन उसके शरीर में सांस धीरे धीरे झिलमिला रही थी, और एक बेहोश सांस उभरी। तो ऐसा ही है, जियाओ यान के सिर के ऊपर चक्कर लगाते हुए बेहद बेहोश आभा को देखकर, पियरलेस स्वर्गीय सम्राट ने अपनी आँखों को झुकाया और सिर हिलाया। मूल रूप से, विदेशी दुष्ट कबीले ने इन चालों का इस्तेमाल किया, लेकिन दुर्भाग्य से वे सभी के माध्यम से देखे गए। जियो यान के कार्यों ने निस्संदेह उनकी पहचान साबित की। सात सितारों से लड़ने वाले अमर, शेंग यान के देर से चरण में, हालाँकि यह अच्छा है, उस लड़की को पसंद करने के लिए पर्याप्त नहीं है, बस जब जियाओ यान सील को तोड़ने की कोशिश कर रहा था www.malnovel.com fearless स्वर्गीय सम्राट जियाओ यान को घूर रहा था। ध्यान से देखने के बाद, वह बुदबुदाया, ज़ाहिर है कि उसके प्रशिक्षु के लिए रखवाली की भावना है। बैंग ब बैंग, अनगिनत बुरे पैटर्न के साथ उत्कीर्ण जंजीरों ने हिंसक रूप से कंपन किया, लेकिन अंत में वे जियाओ यान के बेकिंग का सामना नहीं कर सके और पूरी तरह से हार गए। सफल, जियाओ यान बहुत पसीना बहा रहा था, वह पसीने को पोंछने में मदद नहीं कर सका, और चमकदार लड़ाई की भावना को एक ही समय में गु युआन और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट को भेजा गया। उन दोनों को दशकों से सील कर दिया गया है, और उनके शरीर में प्रतिशोध लंबे समय से निगल लिया गया है। अब इसे एक विशाल कंटेनर के रूप में वर्णित किया जा सकता है, लेकिन अंदर प्रतिशोध का कोई निशान नहीं है। फाइव स्टार फाइटिंग इमॉर्टल्स, आठ सितारा अमर से लड़ रहे हैं। दोनों क्रॉस लेग्ड बैठे थे, जियाओ यान की लड़ाई की भावना को अवशोषित करने की कोशिश कर रहे थे, और जियाओ यान ने तुरंत दोनों की आभा को महसूस किया। यू युआन की आभा स्पष्ट रूप से फाइव स्टार फाइटिंग इमोर्टल के दुर्लभ प्रारंभिक चरण में पहुँच गई है, और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट की आभा आठ सितारा फाइटिंग इमोर्टल ही के दुर्लभ देर से चरण में पहुँच गई है। मेरा छोटा भाई काफ़ी साहसी है।
वह वास्तव में दो महत्वपूर्ण पात्रों को हाईजैक करने की हिम्मत करता है जिन्होंने व्यक्तिगत रूप से सील को दबा दिया है। जैसे ही वे तीनों इस कोशिका में चुपचाप बैठे थे, रक्त का एक बादल हिंसक रूप से लुढ़क गया, और रक्त सांपों के साथ एक करामाती बुराई और आकर्षक छाया, लैंगफेंग की ज़मीन से उभरी। उस तरह की आभा, बुराई का वह स्तर, मुझे डर है कि यह असली नेता है जो इस प्राचीन जेल को नियंत्रित करता है। Battle Through the Heavens God, Godtheflameempror Volume 4 Chapter 2003, In the late stage of the Eight-Star Fighting Immortals, the blood of snakes and scorpions. लानत। मुझे सोचना चाहिए था कि हम पर उनके द्वारा कदम से कदम मिलाकर नज़र रखी जा रही है। उसके सामने खून के सांपों से घिरी करामाती आकृति को देखकर पीयरलेस हेवनली सम्राट का रंग अचानक काफ़ी बदल गया। उसके सामने केवल करामाती महिला घूंघट जैसी सफ़ेद पोशाक पहने हुए थी, उसका शरीर धुएँ की तरह था, उसका पूरा शरीर बेहद सफ़ेद था, और उसका चेहरा सुंदर और अश्लील था, लेकिन उसकी त्वचा पर खून की धुंध की एक परत थी, जो बहुत उदास लग रही थी, और उसके पूरे शरीर में कई बुरी आत्माएँ थीं। सांप का अस्तित्व उसकी सांस को बेहद बुरा बना देता है। क्या एक भयानक ज़बरदस्ती है। जियो यान भौचक्का रह गया, उसके शरीर से एम्बर की लपटें निकली, तीनों की रक्षा कर रही थी, और वह जल्दी से सोच रहा था कि स्थिति को कैसे तोड़ना है। प्राचीन जेल में तीन दिग्गज हैं। उनमें से दो राजा स्तर के करीब हैं, और उनकी ताकत आठ सितारा डो जियान के अंतिम चरण में पहुँच गई है। शुरुआत में ही दोनों ने मुझ पर हमला कर दिया था। करामाती महिला, एक बड़ा दबाव वह और उसकी शक्ति दोनों आठ सितारा लड़ाई अमर के अंतिम चरण में हैं, लेकिन यहाँ वे दुश्मन के शिविर में हैं, और उनकी शक्ति दशकों से दब गई है। अब जब वे मुश्किल से थोड़ा सा ठीक हुए हैं, तो मुझे डर है कि यह एक असामान्य रूप से अत्याचारी लड़ाई होगी। दूसरा कहाँ है? जियो यान ने पूछा। दूसरा एक राजा होना चाहिए, लेकिन मैंने उसे शुरू से अंत तक नहीं देखा है। उसकी ताकत दोनों से परे होनी चाहिए, मुझे डर है कि आठ सितारा डू जियान पूर्ण या उससे भी मज़बूत है। बेमिसाल स्वर्गीय सम्राट ने गंभीरता से कहा। वरिष्ठ, क्या आप प्राचीन कबीले के बड़ों को बुला सकते हैं? थोड़ी देर बाद, जियाओ यान ने ठंड से कहा क्योंकि उसने पूरी कोशिका में अनगिनत दुष्ट रक्त सांपों को दिखाई दे रहा था। अरे अरे, छोटे भाई, अपना समय बर्बाद मत करो। पूरी प्राचीन दुनिया हमारे द्वारा पूरी तरह से कैद कर ली गई है, और बड़ों को बुलाने वाले इन प्राचीन न कबीले के बुज़ुर्गों के साधन भी हमारे द्वारा पूरी तरह से समाप्त हो गए हैं। अब आप अपनी रक्षा नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसके बारे में मत सोचो। करामाती बुरी आकृति मुस्कुराई और एक मोहक मुस्कान के साथ कहा, उसकी सुंदर आँखें धीरे धीरे जियाओ यान के शरीर पर एम्बर लॉ को देख रही थी, जो काफ़ी उग्र गो थी।
मैं उसे रोक दूँगा, जल्दी करो। जियो यान ने जल्दबाजी में कहा, उज्ज्वल एम्बर लॉ ने दोनों की रक्षा के लिए एक निशान को अलग कर दिया, और तुरंत बेजोड़ सम्राट को सिर हिलाया। ऐसा लग रहा था कि दोनों ने अलग अलग स्थानांतरित करने का फैसला किया, और तुरंत हिंसक हमला शुरू कर दिया। हमला करो, इसके लिए कवर करो। यह सांप और बिच्छू का खून है। उसकी शक्ति ज़्यादातर और ठंडी है, आपको सावधान रहना होगा। पियरलेस स्वर्गीय सम्राट ने गु युआन लिया, बाहर कदम रखा, और तुरंत सेल छोड़ दिया। मैं नहीं देख सकता कि अभी भी कुछ वीर भावना है, लेकिन सांप की आँखों में ठंडी हत्या का इरादा चमक उठा। वो गु युआन और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट की परवाह नहीं करती है। आखिर दोनों की खास पहचान है। इसके अलावा, पियरलेस स्वर्गीय सम्राट के हाथों पवित्र भूमि में प्रवेश करने की कुंजी उनके द्वारा छिपी हुई है, इसलिए उन्हें जाने देना भी देरी है, क्या बहुत बकवास है। ड्रैगन भगवान परिवर्तन, आत्मा से लड़ना, जियो यान ने एक विशाल घुटन आयोजित की, और उसके हाथ में प्राचीन शासक को एम्बर की लपटों की एक मोटी परत के साथ चित्रित किया गया था। तुरंत, उसका शरीर कूद गया, और वह अचानक सांप और बिच्छू के खून पर गिर गया। छोटे भाई, यह बहुत कमज़ोर है। मैं वास्तव में समझ नहीं पा रहा हूँ कि अपने आप का आनंद लेने की तुलना में अपने अच्छे समय का आनंद लेना बेहतर है, और इसके बजाय मरने के लिए यहाँ आए। सांप और बिच्छू के खून की हँसी चांदी की घंटी की तरह लग रही थी, स्पष्ट और मीठी थी, लेकिन चौंकाने वाली हत्या का इरादा इसके साथ फैल गया, जिससे जियो यान को आने की तरह महसूस हुआ महान दुश्मन। चीची, जियाओ यान का प्रतीत होता है कि क्रूर हमला अचानक मध्य हवा में जम गया जब वह सांप और बिच्छू के खून के शरीर के पास कुछ मीटर की दूरी पर पहुँचा। अनगिनत रक्त सांपों और सांपों की आँखें लाल थीं, और बुरी शक्ति के निशान के साथ चमकता हुआ रक्त उन्हें घूर रहा था। जियो यान, ठंड जो अस्थि मज्जा में गहराई से घुस गई, ने जियो यान को कांप दिया। भूल जाओ। कुछ संघर्ष के बाद, जियो यान ने भी अपनी हताश चाल छोड़ दी। यह आदमी तीन दिग्गजों में से एक है, सबसे मज़बूत होने से बहुत दूर है। यदि वह पहले से बॉक्स के नीचे दबाने के साधनों का उपयोग करता है, तो वह शायद चौंक जाएगा, और जब वह तीन दिग्गजों के सिर की ताकत के बारे में सोचता है, तो यह और भी शक्तिशाली हो सकता है, और नीचे जंगल। लुओ नरक में गोलेम ने जियाओ यान को काफ़ी असहज महसूस किया। बॉक्स के नीचे दबाने का साधन दुष्ट कबीले के उच्च स्तरीय विदेशियों को मारना चाहिए, और जियाओ यान के पास केवल एक मौका है।
यदि वह विफल रहता है तो अंत निस्संदेह बेहद दुखी होगा। चिंता न करें, बड़ी बहन आपको मारने के लिए अनिच्छुक है। यह न कहें कि आपके शरीर में पवित्र ज्वाला जैसे खजाने हैं। जैसे आपके शरीर में आभा बिल्कुल पवित्र भूमि में प्रवेश करने वाले छोटे के समान है, आपके पास उपयोग करने के लिए पर्याप्त मूल्य है। इसे फाड़ दो, सांप और बिच्छू के खून की आवाज़ गिर गई, और कई रक्त सांपों ने जियाओ यान के शरीर को मजबूती से बाँध दिया, और बुरी शक्ति के दमन ने जियाओ यान को स्थानांतरित करने में असमर्थ बना दिया। चलो चलते हैं, देखते हैं कि क्या उन्हें पवित्र भूमि की एक और कुंजी मिली है। सांप और बिच्छू जुएर ने इच्छानुसार जियाओ यान को अपने पीछे खींच लिया, और धीरे धीरे अभी सांस के अनुसार गु युआन और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट के भागने वाले क्षेत्र में चला गया। सीनियर, हम कहाँ जा रहे हैं? दूसरी तरफ़, जियो यान ने पियरलेस स्वर्गीय सम्राट और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट के लिए कुछ भागने का समय खरीदा। पियरलेस स्वर्गीय सम्राट ने गु युआनियन को सीधे अटारी में एक छिपी हुई सीढ़ी पर ले लिया। पहले जाओ और पवित्र भूमि में प्रवेश करने वाले खजाने को बाहर निकालो। अब केवल पवित्र भूमि ही अंतिम स्वर्ग है। पियरलेस स्वर्गीय सम्राट ने उदास अभिव्यक्ति के साथ कहा। लेकिन जियो यान, यू युआन हिचकिचाते हुए लग रहे थे। चिंता मत करो, वह बच्चा स्मार्ट है। अद्वितीय स्वर्गीय सम्राट ने सांत्वना दी। ठीक है। यू युआन ने शब्दों को सुना, और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट की हथेली अनगिनत ब्रह्मा पैटर्न में बदल गई, जो सीढ़ियों पर हल्के ढंग से ब्रांडेड थे, और प्रकाश का एक द्वार अचानक दिखाई दिया। यह एक संकीर्ण स्थान है, ज़ाहिर है कि पवित्र भूमि में प्रवेश करने वाले खजाने को संग्रहित करने के लिए अद्वितीय स्वर्गीय सम्राट द्वारा उपयोग की जाने वाली जगह। ज़रूर काफ़ी है, जैसे ही गु युआन और पियरलेस स्वर्गीय सम्राट शून्य में प्रवेश किया, सांप और बिच्छू जुएर धीरे धीरे कदम से कदम मिलाकर चले गए, दो आंकड़ों को देखते हुए, उनके मोहक होंठों पर एक व्यंग्य दिखाई दी। या, दो पवित्र लपटें, साथ ही प्राचीन संतों का जीवन, उसके लिए वास्तव में विकसित होने और वास्तविक राजा स्तर बनने के लिए पर्याप्त हैं। हालाँकि, उसने पवित्र लो और राक्षसी शक्ति को नजरअंदाज कर दिया जो जियाओ यान के शरीर के चारों ओर हिंसक रूप से गिर रहा था। समय के साथ, यह शक्ति निश्चित रूप से एक भयानक तकनीक बन जाएगी जो दुनिया को खतरे में डाल देगी। दूसरी तरफ़, लियू हाओ और फेंग शीजुन लड़ रहे थे। यह बच्चा, फेंग जीजुन के सुंदर चेहरे पर विशिष्ट निशान के फट गए थे, और यहाँ तक कि उनके शरीर पर ब्रांड के निशान बेहद भयानक थे। प्रकाश विशेषता की शक्ति विदेशी जाति के शरीर को हिट करती है, और इससे होने वाली क्षति स्थायी और अपरिवर्तनीय है। कुछ हद तक, प्रकाश विशेषता पावरहाउस का खतरा पवित्र लौ की तुलना में भी अधिक है।
अंतहीन अंधेरे में बुरी बारिश हो रही थी, और फेंग जीजुन किसी और चीज की परवाह नहीं कर सकता था। वह अचानक दौड़ गया, शैतानों का समुद्र उसके चारों ओर लुढ़क गया, और भयंकर हत्या का इरादा लियू हाओ को दस हज़ार टुकड़ों में तोड़ना चाहता था। यह वास्तव में घृणित सांस है। लियू हाओ के शरीर पर एक चमकदार प्रकाश दिखाई दिया, और पीठ और कंधों के पीछे असंख्य सफ़ेद प्रकाश धब्बे थे, जो अस्पष्ट रूप से एक शानदार असीम को रेखांकित करते थे। विशाल पंख हैं। उभरते पंखों के ऊपर एक पवित्र आभा जिसने आकाश और पृथ्वी को हिलाकर रख दिया, धीरे धीरे उतर गई। इस समय फेंग जीजुन की आँखें अचानक असामान्य रूप से गंभीर हो गईं। उसने लियू हाओ की ओर देखा और कहा, यह कैसे संभव है? देवदूत के पंख। Till Through the Heavens is Godtheflameempror Volume 4 Chapter 2004 is to Two Winged Angels, Two Souls. कैसा? यह कैसे संभव है? लियू हाओ के तेज़ी से भयंकर परी पंखों को धीरे धीरे आकार लेते हुए देखकर फेंग जीजुन का चेहरा उदासीन था। वह अब हमला करने की परवाह नहीं कर सकता था। उसका शरीर सख्ती से हवा में रहता था, और उसके चारों ओर जादू समुद्र भी ऐसा इसलिए था क्योंकि लियू हाओ के शरीर पर उज्ज्वल आभा एक पल में नष्ट हो गई, और उसके दिल में एक दुर्लभ गंभीरता उभरी। हालाँकि, जब लियू हाओ का शरीर संघनित होने लगा, तो धीरे धीरे कुछ दुर्लभ परिवर्तन हुए। फेंग जीजुन विशिष्ट स्थिति को नहीं जानते थे, लेकिन इस तरह का परिवर्तन एक अच्छा शगुन नहीं हो सकता है। प्रकाश के पुत्र के रूप में मेरी महान पहचान में, मैं घोषणा करता हूँ कि मैं इस समय आपको पूरी तरह से न्याय करूँगा फेंग जीजुन। न्याय की सजा स्वीकार करो। लियू हाओ अचानक मुस्कुराया, और उसकी मुस्कान निडर गर्व से भरी हुई थी। उसका शरीर धीरे धीरे आकाश में उठा, और चमकदार प्रतिभा ने तुरंत उसके पीछे सौ मीटर से अधिक आकार के साथ दो स्वर्गदूत पंख बनाए। शुद्ध स्वर्गदूत पंखों की परतें एक पवित्र बंधन की तरह हैं, फेंग जीजुन की आत्मा को हिलाते हुए उसे अदृश्य बनाते हैं। पवित्र दर्शन के प्रकाश का पुत्र। इस समय फेंग जीजुन भड़क गया और एक अभूतपूर्व संकट उभरा। स्वर्गदूत पवित्र देखो के अद्वितीय अस्तित्व हैं, और स्वर्गदूतों की ताकत को मापने के लिए स्वर्गदूत पंखों की संख्या सबसे महत्वपूर्ण मानदंड है। एंजल पंख, प्रत्येक अतिरिक्त पंख, ताकत में भारी वृद्धि होगी, लेकिन परी से परे एक प्रकार का अस्तित्व है। प्रकाश का बच्चा। प्रकाश का पौराणिक पुत्र अनगिनत वर्षों में केवल पाँच बार पूरे महान हजार विश्व में दिखाई दिया है। प्रकाश के पुत्र की प्रत्येक उपस्थिति इंगित करती है कि महान हजार दुनिया एक अभूतपूर्व आपदा का सामना कर रही है, और प्रकाश के पुत्र की शक्ति असीम से परे है। स्वर्गदूतों का हिस्सा, क्योंकि वे स्वर्गदूतों के राज्य के सच्चे दूत हैं, प्रकाश के विश्वासी है।
हर बार जब वह प्रकट होता है तो वह सर्वोच्च वैभव बनाने और महान दुनिया के लिए अनगिनत बुराइयों को दूर करने के लिए पवित्र दृश्य का नेतृत्व करेगा, जो प्रकाश के पुत्र की सर्वोच्च महिमा का नाम भी बनाता है। डॉट। विनम्र पतंगा। उसके पीछे देवदूत पंखों के आशीर्वाद के साथ, दूधिया सफ़ेद प्रभामंडल की एक परत ने इसे कवर किया। अगले ही पल लियो हाओ की सांस और आकृति एक व्यक्ति की तरह थी। बिंगिक्सु, वह बर्फ़ की मांसपेशी जेड हड्डी एक आदमी की तरह बिल्कुल नहीं हो सकती है, लेकिन यह एक महिला की आकृति के समान है, और होंठों के कोने पर गुलाबी मेकअप, होंठ चेरी फूल की तरह हैं, अनगिनत पुरुषों को पागल बनाते हैं, लेकिन यह लियू हाओ स्पष्ट रूप से एक आदमी है, वह एक महिला में कैसे बदल सकता है? क्या चल रहा है? फेंग जीजुन ने देखा कि एक परी की शक्ति का उपयोग करने के बाद, लियू हाओ की मर्दानगी पूरी तरह से गायब हो गई। इसके बजाय, एक महिला की हल्की आभा का एक विस्प लियू हाओ पर उतरा। एक समय के लिए, वह बहुत आश्चर्यचकित था, यहाँ तक कि अपने अनुभव के साथ, यह अभूतपूर्व था। क्रैश, जाओ, लियू हाओ ने ठंड से खर्राटे लिए, उसकी आवाज़ काफ़ी सुखद थी, और बर्फीले और भेदी हत्या के इरादे ने हवा भर दी। तुरंत, उसने अपना पतला जेड हाथ उठाया और अपनी सुंदर आँखों से फेंग जीजुन को देखा। उनके शरीर के चारों ओर अनगिनत उज्ज्वल औराओं ने सीधे सैकड़ों रास्तों का गठन किया। उज्ज्वल पंख तीर ने उत्तरार्ध पर एक बहुत ही मुश्किल और तेज कोण के साथ गोली मार दी। एक औरत की त्वचा, आत्मा, या यह स्वर्गदूत के पंखों के कारण है? इस दृश्य को देखकर फेंग जीजुन का हृदय अचानक प्रकट हुआ। ऐसा प्रतीत होता है कि जिस क्षण स्वर्गदूत के पंख बने हैं, लियू हाओ का शरीर, त्वचा, हड्डियाँ और यहाँ तक कि आत्मा भी बदल गई है। शुरुआत से, लियू हाओ, एक आदमी, प्रकाश की एक बर्फीली देवी में बदल गया जो केवल मारना जानता था। चाहे वह उसकी सांस हो या अन्य चीज़ें, वह पृथ्वी हिलने वाले परिवर्तनों से गुजरी थी। फेंग जीजुन के दिल में हमेशा एक अंतर्ज्ञान रहता है, ऐसा लगता है कि लियू हाओ के शरीर में दो आत्माएँ रहती हैं। एक लियू हाओ की आत्मा है, एक सामान्य इंसान है, और दूसरा वध की देवी की आत्मा है जो प्रकाश के बच्चे में बदल गई है और देवदूत पंखों द्वारा आशीर्वाद दिया गया है। शैतान का सागर चिल्लाहट, हालाँकि फेंग जीजुन हैरान थे, लेकिन उन्होंने लियू हाओ के भयानक हमले के सामने संकोच करने की हिम्मत नहीं की। उसके पूरे शरीर पर बुराई का अंधेरा स्रोत जारी किया गया था और पूरे आकाश में उज्ज्वल पंख तीरों के साथ सीधे हमला किया गया था। साथ साथ प्रकाश का यह बच्चा अजीब होना चाहिए, ऐसा लगता है कि इस मामले को जल्द से जल्द राजाओं को सूचित किया जाना चाहिए, अन्यथा। दूसरा हमला एक गगनभेदी आवाज़ के साथ टूट गया, और फेंग जीजुन ने भी अपने दिल में एक डर महसूस किया, और वह तुरंत पीछे हटना चाहता था।
बैंग बैंग बैंग, पूरी दुनिया में अनगिनत ऊर्जा हर जगह बहती है। आकाश और पृथ्वी को पार करने वाला भयानक टकराव अधिक से अधिक तीव्र हो गया। दौड़ना चाहते हैं। पूरी तरह से गिर जाओ। लियू हाओ की बर्फीली खूबसूरत आंखों में व्यंग्य का संकेत था, और फिर उसकी पीठ पर पंख धीरे धीरे लहराते थे, लेकिन स्वर्गदूत के पंखों पर एक पवित्र प्रभामंडल का थोड़ा सा निशान था। इस समय आशीर्वाद के साथ लियू हाओ की सांस बेजोड़ है। एक पल में फेंग जीजुन के डोमेन में पहाड़ और नदियां अशांत थीं, हवा उग्र थी, और अनगिनत रिक्तियां कांप रही थीं, जैसे कि वे पतन के निशान का सामना कर रहे थे। धिक्कार है, उसके सामने पवित्रता की सांस महसूस करते हुए फेंग जीजुन का शरीर अचानक जगह में जम गया था, और मृत्यु की एक भयानक आभा ने उसके शरीर को घेर लिया। बहुत मजबूत है। प्रकाश के पुत्र की शक्ति बहुत मजबूत है। यदि यह एक साधारण दो पंखों वाला स्वर्गदूत था, तो फेंग जीजुन उसे पूरी तरह से मारने के लिए पर्याप्त होगा, लेकिन प्रकाश का पुत्र साधारण स्वर्गदूतों से अलग है। उनकी पवित्रता में प्रकाश पुत्र की अद्वितीय शक्ति है। साधारण दो पंखों वाले स्वर्गदूतों की तुलना में उनके पंख बहुत अधिक अत्याचारी हैं। लाइट कट, मर जाओ। लियू हाओ के पीछे के पंखों में हड़कंप मच गया, और थोड़ी देर बाद एक दूधिया सफेद पंख तलवार धीरे धीरे पंखों के बीच संघनित हो गई। पंख की तलवार के ऊपर एक प्राचीन दूधिया सफेद देवदूत दिव्य छाया थोड़ा कांप रही थी, एक महान और पवित्र अनुल्लंघनीयता। सांस, रिहाई। लियू हाओ के महान और सुंदर चेहरे पर एक मुस्कान दिखाई दी। उसने अपने हाथों को एक साथ जोड़ा और सीधे उज्ज्वल पंख तलवार पकड़ ली। उस समय उनके शरीर में शक्ति पूरी तरह से अंतर्निहित थी और फेंग जीजुन को पार करने वाली एक उज्ज्वल शक्ति बढ़ गई। थोड़ी देर बाद उसका शरीर हवा में उछल गया और धीरे धीरे शून्य की ओर बढ़ गया जहां फेंग जीजुन था। इस तरह के एक यादृच्छिक विभाजन के साथ शून्य विस्फोट हो गया और अनगिनत बुरी ऊर्जाएं एक पल में ढह गईं, हर जगह भाग गईं और स्वर्ग और पृथ्वी का पूरा क्षेत्र एक पल में ढह गया। बुराई वी स्फोट। इस समय फेंग जीजुन के शरीर से अनैच्छिक रूप से अनगिनत ठंडे पसीने निकले, वह गर्जन करने में मदद नहीं कर सका और उसका पूरा शरीर अनगिनत काले रक्त में बदल गया, जो अचानक सिकुड़ गया और दिल की तरह विस्फोट हो गया। यह शरीर एक मानव शरीर है। फेंग जीजुन की उत्पत्ति सिर्फ बुरी ऊर्जा का एक द्रव्यमान है, ठीक है, क्योंकि उसने मानव दुनिया पर स्वतंत्र रूप से चलने के लिए इस शरीर को नियंत्रित किया था, लेकिन अब मृत्यु के खतरे का सामना करते हुए बिना किसी हिचकिचाहट के सीधे अपनी उत्पत्ति का विस्फोट करना, भले ही कोई जीवन न हो, यह सीधे प्रकाश के पुत्र के हमले में पड़ने से बेहतर है।
क्योंकि दो पंखों वाले सन ऑफ़ लाइट का हमला पहले से ही स्वर्गीय आठ सितारा डो जियान के शिखर के करीब है, और गुआंगमिंग के बुराई के संयम के अलावा, फेंग जीजुन विरोध करने में असमर्थ है चाहे पुची पुची क्या हो। कठोर उज्ज्वल तूफ़ान इच्छानुसार फैल गया, और जहाँ भी गया, अनगिनत उदास और बुरे औरस तुरंत गायब हो गए। हम्फ, फेंग जीजुन को कोई मौका दिए बिना, उन्होंने इसे सफ़ाई से मिटा दिया। ध्वस्त दुनिया को देखते हुए, लियू हाओ की साँसें सामान्य हो रही थीं। जियो जुना, तुम्हारे लोग, तुम्हारा शरीर, और यहाँ तक कि तुम्हारी अलग अलग आग की पवित्र लौ सभी मेरे प्रकाश पुत्र के लिए दर्जी हैं। जब तक मैं आपको प्राप्त करता हूँ, सभी समस्याएँ आसानी से हल हो जाएँगी, और पवित्र ज्वाला के अस्तित्व के कारण, लूसिफर की वध आत्मा पूरी तरह से स्थिर हो जाएगी। जब तक मैं वध की आत्मा को पूरी तरह से एकीकृत करता हूँ, तब तक मेरी ताकत पुनर्जन्म के स्तर के करीब है, और जब मैं स्वर्गदूतों के राज्य में कदम रखूँगा तो मैं सर्वोच्च महिमा का आनंद लूँगा। उस समय, पूरी दुनिया मेरा एकमात्र सम्मान होगी, हा हा हा। टूटी हुई डोमेन दुनिया में, लियू हाना बेहद क्रूर हँसी, विशेष रूप से ज़ोर से, लंबे समय तक लटकी रही।